ओम वंदेगौ मात्रमित्रो मेरे सभी दर्शकों को दीपुत्सव की धेरसारी शुबकामनाई आज मेरा घर कैसा लगता है क्योंकि बहुत से लोगों के मन में एक शंकाए है प्रश्ण है कि आपका घर कैसा है आमें एक बार दिखाईए चलिए तो हम आज आपको अपना घर दिखा रहे हैं यह खिड़की है जहां पर मैं अकसर वीडियो बैटके बनाती हूं खिड़की के सामने तो हम आप पोर अगुम जाते हैं लोगों के मन में बहुत बड़ी जिग्यासा है कि अंदर क्या कैसा है यह यूट्यूब से जो मिला था उसका डबा है यह मेरे बच्चे की पढ़ाई की टेबल है यहां से हम अकसर मैं यहां बैटके नीचे बटके वीडियो बनाती हूं अंधरा इसलिए रखा है कि अज दि आज हम आपको दिखाते हैं इसके भीतर है यह मेरे घर का छोटा सा देवस्थान और आज जो लक्ष्मी पुजन किया है दीपक के साथ और फिर इस कम्रे से बाहर निकलके हम इस घर के यह दिख्या आप दर्वाजे पेपसर जो फोटो देखते हैं हल्का धूंगल आपको दिखाई देखा बाद में आपको एक बार लाइट चालो करके देखाऊंगी यह देखिए यह हॉल मेरे घर में टीवी नहीं है यहां टीवी होना चाहिए जहां टीवी नहीं है और उसके बाद यह हॉल की खिड़की और यहां से हम अपने घर में आगे प्रवेश करते हैं आगे जाते हैं तो सामने बस बेशिन है बाए हां की तरफ छत है टेरेस है यहां पे मेरे पौधे हैं कभी-कभी मैं यहां भी वीडियो बनाती हूं अपने देखे होंगे यह पुरी छत है खुला है उपर से खुला है खुला है आसमान खुला है इस तरह से आप दिखाए नहीं लेगा अभी और हां यह पूरा इस तरह से हुआ उसके बाद हम वापिस घर में प्रवेश करते हैं यह सामने की तरफ मेरी बहुत त्रियस रहती है कि मुझे ज्यादा रूची नहीं आती है तो यहां यह रसोई है मेरी रसोई घर से हम मेरे घर में चुटा सा फिस भी है अब देखे तो इतर एक चुटा सा यह नन्नो सा यह मेरा नहीं समझ में आएगा आप लाइचालू करके जब हम दिखाएंगे तब आपको समझ में आएगा चाली हम दूसरे कमरे में जाते हैं यह देखिए यह बाथरूम है एधर एक बेडरूम है जिसको हम सोने का कष्ष कहते हैं अब यह दिवाली का उत्सव है इधर दूसरा बात्रूम है, बात्रूम का आपको काम नहीं है, ये इस तरह से ये मेरा पूरा घर है, चले हम धीरे धीरे एक एक लाय चालो करते हैं, ताकि आप ये घर को ठीक से और देख सकें, ये देखिए, थोड़ा बिखरा भी पड़ा है, आईए, ये आपके मन में ग्याशा होती है, ये मेरे बेटे के फोटो है, एक ही बेटा है, उसके दोनों फोटो है, एक साथ महिने का था, एक खोने तीन साल का था, तो ये वो फोटो है, अब हम वापेस ये देखिए, एक एक लाय चालो करते जाएंगे, तो आपको सब कुछ पस्ट होता जाएगा, यहां भी हमने एक वीडियो बनाया था, जो हमने आँखों के देख़ार पर अभी दिया था थोड़ी दिनों पहले, और उसके बाद ये रसोई, इतनी पहली पढ़िए देखिजी आप, और ये है नन्नू सा मेरा फ्रिज, आप देख सकते हैं मेरे फ्रिज की साइज क्या है मेरे कमर से भी नीचे है, और उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, ये टेरिस की तरफ हम गए कि इसमें मैंने बल्ब लगाना भूल गई हूं कि मुझे इसमें ऐसे ही अच्छा लगता है, तो आप ऐसे ही देख लीजिए, उसके बाद, शाम होल की राइट चालो करनें पिटा वाल करो, ये वाली सारो करो, हाँ, ये हूल है मेरा, और इस कमर की लाइट चालो करो बिटा, ये ये, रुके चा, रुके चा, सामने आट, सामने आ, सामने आ, सामने आ, अंधेर में है अभी, शामने आओ बेटा, यह मेरा बेटा है, इसको कभी आप, बाल बहुत बड़े हैं भी इसके, यह इसका टेबल है, और यह लैप्टोप है इसका, मेरा लैप्टोप अंदर रखा हुआ है, और जो आपकी जिग्याशा है, उस कमरे के लिए मैं आपकी बनाती हूँ, आपको पीछे इस तरह से कुछ देखता है, जो आप देखे कई बार सोचते हैं कि क्या है, यह एक्शली लाइब्रेरी है, किताबी हैं इसमें देखिए, इसमें बहुत सारी किताबे हैं, और एधर यह मेरा पूजाघर है, यह देखिए, अब आप यह मत सोच मैं किसके पूजा करते हूँ, मैं सबको मानते हूँ, क्योंकि हम आज की लक्ष्यों पोजन हुई है, तो सबको मानते हैं हूँ, और सबकी पूजा करते हैं, तो यह है मेरा घर, और आपको मैं भी दिख जाओं, यह हूँ मैं, मुझे आशा है कि आपको हमारा घर अच्छा लगा होगा, धन्यवाद, बंदे मातरम.